नमस्कार दोस्तों, इस FIFA world cup दो हज़ार बाईस को लेकर बहुत शॉकिंग और निराशा करने वाली चीजें निकल कर सामने आ रही है। जी हाँ, ये वही FIFA वर्ल्ड कप है जो कि दुनिया के टॉप मोस्ट स्पोर्टिंग इवेंट्स में से है, जो कि हर चार साल में एक बार आता है और इसको पूरी दुनिया में से आधे से भी ज्यादा लोग देखते हैं। और इस साल का FIFA world cup Qatar host कर रहा था और इसको लेकर कुछ डार्क रियलिटी निकलकर सामने आई है और इन डार्क रियलिटी को कहीं ना कहीं एक्सपोज किया है और सारे वर्कर्स ने। तो आखिरकार ऐसा क्या हो रहा है कतर में दुनिया भर के और तमाम लोगों को लेकर, जिसको लेकर ही वर्ल्ड मीडिया ने सवाल पूछे हैं कतर से, और आखिरकार कतर क्या छुपा रहा है इस FIFA वर्ल्ड कप की धूमधाम के पीछे। ये चीजें इतनी जरूरी भी हैं क्योंकि इससे जान जुड़ी हुई है। साथ ही जानेंगे FIFA वर्ल्ड कप का मैकेनिज्म क्या और इसको कैसे आयोजित किया जाता है। लेकिन आपकी पर्सनल फेवरेट टीम और फेवरेट प्लेयर कौन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपको बता दें कि कतर को दो हज़ार दस में अनाउंस किया गया था कि वो दो हज़ार बाईस का वर्ल्ड कप आयोजित करेगा। दोस्तों दो हज़ार दस से करीबन बारह साल हो गए और कतर में इस दौरान कतर की पॉपुलेशन से अस्सी फीसदी तक migrant workers को बुलाया गया, यानी कि दूसरे देशों से काम करने वाले लेबर्स को, जिसमें से ज्यादातर आए थे नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, ऐसे ही देशों से। दोस्तों कई सारे वर्कर्स ने बताया कि उनके साथ जबरदस्ती होती थी, उन्हें जबरदस्ती काम कराया जाता था। वो जो भी जॉब कर रहे थे उसे छोड़कर दूसरी जॉब करने नहीं दिया जा रहा था। काफी घंटों तक उनसे लगातार काम कराया जाता था। साथ में तीन चार महीने तक उनकी पेमेंट्स यानी कि उनकी सैलरी भी उनको नहीं दी जाती थी, जिसके लिए उन लेबर्स और वर्कर्स को कभी-कभी प्रोटेस्ट भी करना पड़ा और वो प्रोटेस्ट करते करते ही वो कई बार जेल भी चले गए, जिनके कई सारे वीडियो सामने हैं। यानी पूरी तरीके से एक्सप्लॉयटेशन इन लेबर्स और इन वर्कर्स का हो रहा था। migrant workers ने बताया और कई वीडियो जारी की और बताया कि उनको भेड़ बकरियों की तरह रखा जा रहा था। एक एक रूम में दस दस बारह बारह लोग एक साथ रहते थे, खाने को भी ढंग से कुछ मिलता नहीं था। ये वीडियोस बहुत सारी चीजों को एक्सपोज करते हैं जो कि कतर की डार्क रियलिटी है। दोस्तों चीजें यहां तक की ही नहीं थी, कई रिपोर्ट्स में बताया गया कि कतर में FIFA वर्ल्ड कप के लिए जब से काम स्टार्ट हुआ तब से करीबन छह हज़ार पाँच सौ से ज्यादा लोग की डेथ हो चुकी है और इन डेथ्स में सारे ही migrant workers हैं जो कि इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और कई और ऐसे ही देशों से काम करने कतर गए थे। आपको बता दें कि गल्फ कंट्रीज में दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस तक की चौंतीस हज़ार यानी कि thirty four thousand migrant workers की डेथ हो चुकी है। ये indian गवर्नमेंट्स के आंकड़े हैं। साथ ही आपको बता दें कि नेपाल में गल्फ से हर रोज एवरेज दो से तीन डेड बॉडीज भी आती हैं जो कि नेपाल के सिटीजन्स की हैं। और कुछ ऐसे ही डरावने आंकड़े हर एक देश से हैं जहां पर ये migrant workers जाते हैं गल्फ कंट्रीज में। दोस्तों जब भी कोई एक डेथ बॉडी किसी भी देश के सिटीजन्स की आती है तो देखकर बहुत दुख होता है कि ये वही लोग हैं जो कि पूरी मेहनत करते हैं और एक अच्छे फ्यूचर और एक अच्छी लाइफ के लिए विदेश जाते हैं ज़्यादा पैसे कमाने के लिए, जिससे उनका घर बन जाए या फिर उनके बच्चे ठीक से पढ़ाई कर पाए। ये लोग महीनों में पैसे भेजते हैं उस देश में जहां से ये आए हैं, जिससे उनका घर खर्च चल सके। और इनके पैसे भेजने से ही उस देश का फॉरेन रिजर्व भी बढ़ता है, यानी कि इन लोगों का एक बड़ा हाथ है एक देश की इकोनॉमी में, फिर भी इनको नज़रअंदाज किया जाता है।
तो एक तरफ FIFA world cup जो कि अर्जेंटीना ने जीत लिया है उसकी खुशी है, तो दूसरी तरफ इन migrant workers का एक बहुत बड़ा दुख है। इन migrant workers के मामले में हर देश की सरकार को इस पर कड़ा रुख अख्तियार करना चाहिए जिससे इनके राइट्स और इनको प्रोटेक्ट किया जा सके। गवर्नमेंट अब ढील नहीं दे सकती इन गल्फ कंट्रीज़ के ऊपर जाने वाले लोगों को और migrant workers को। जो भी कंट्रीज़ ऐसे migrant workers को लेती है उनके ऊपर सख्त रूल होने चाहिए। वो कंट्री की पूरी जिम्मेदारी है कि अगर किसी वर्कर की डेथ होती है उस पर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो, साथ ही साथ उसको एक प्रॉपर कंपनसेशन मिले और उनका एक्सप्लॉयटेशन ना हो सके, जिसे इन डेथ्स के नंबर को कम से कम किया जाए और ना के बराबर किया जाए। और अगर आपको भी ये लगता है तो प्लीज़ एक कमेंट जरूर लिखेगा इन migrant workers के लिए। तो आप लोगों को बता दें कि एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसे संस्थानों ने FIFA से कहा है कि वो चार सौ चालीस मिलियन डॉलर की रकम एक तरफ रखे जो कि इन migrant workers को दी जाए जिनकी कतर में एक्सप्लॉयटेशन हुआ है और उनका ह्यूमन राइट वायलेशन किया गया है। दोस्तों आमतौर पर FIFA वर्ल्ड कप बहुत ज़्यादा स्टेबल साथ ही साथ डेवलप्ड नेशन ही आयोजित करते हैं, लेकिन इस बार का FIFA वर्ल्ड कप आयोजित किया था कतर ने, जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठते रहे हैं। और ये सवाल क्यों उठ रहे हैं इसको जानने के लिए आपको जानना पड़ेगा FIFA का स्ट्रक्चर, यानी कि FIFA कैसे काम करता है, इसका मैकेनिज्म क्या है। तो FIFA का फुल फॉर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल football एसोसिएशन, जिसकी स्थापना नाइनटीन हंड्रेड फोर में हुई थी, जिसे रॉबर्ट ग्रीन द्वारा किया गया था, जिसमें शुरुआती तौर पर सात देश थे और आज करीबन दो सौ ग्यारह टीम्स एफिलिएटेड हैं इससे। जो FIFA में किसी देश की ऑर्गेनाइजेशन लगती है जो कि FIFA वर्ल्ड कप को आयोजित करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके बारे में आप सुनकर शायद शौक हो जाओ कि FIFA एक एन जी ओ है, यानी कि एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो कि बहुत सारे सोशल वर्क करती है। इनके सोशल वर्क में जैसे कि सेव प्लैनेट, प्रोटेक्ट चिल्ड्रन, ये सारी जो कैंपेनिंग है वो FIFA की ही है। दोस्तों अगर FIFA एक एन जी ओ है तो इसको मैनेज कौन करता है, क्योंकि FIFA में तो बहुत सारा पैसा है। दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार अठारह के वर्ल्ड कप की बात करें, जिसमें दो हज़ार अठारह का वर्ल्ड कप काउंट होता है, FIFA ने उन चार सालों में करीबन कमाए हैं six point four billion U S dollars, जो कि एक बहुत बड़ी रकम होती है। साथ दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार बाईस के इस कार्यकाल में FIFA ने अभी तक की seven point four billion dollars कमा लिए और ये ईयर अभी बाकी है। ये पैसा मिलता है बहुत सारे स्पॉन्सर से, बहुत सारे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स को लेकर। और शायद आपको ये सुनकर बहुत शौक लगेगा कि इतना सारा पैसा कमाने के बावजूद भी FIFA को वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करने के लिए चवन्नी भी नहीं लगती, यानी कि एक रुपया भी नहीं खर्च करना पड़ता है। जो देश FIFA वर्ल्ड कप को अपने देश में आयोजित करता है वही सारे इंतजाम करता है FIFA के ऑर्गेनाइज करने का। FIFA की जो एन जी ओ है वो सिर्फ जीतने वाले को प्राइज मनी देने का काम करती है और वही सिर्फ खर्च है FIFA का। और FIFA के सारे ही डिसीजन लेती है FIFA काउंसिल, जिसमें सैंतीस मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक प्रेसिडेंट होता है, साथ साथ आठ वाइस प्रेसिडेंट होते हैं और बाकी अट्ठाईस मेंबर्स होते हैं। तो ये तो मैकेनिज्म था कि FIFA कैसे काम करता है। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि दो हज़ार दस में FIFA ने जो वर्ल्ड कप आयोजित करने के लिए दो हज़ार बाईस में कतर को नॉमिनेट किया था, उसमें धांधली हुई थी, क्योंकि अभी तक कि FIFA के बाईस लोगों पर इन्वेस्टिगेशन चली है, जिसमें पता चला कि ये लोग बैड प्रैक्टिस करते थे, यानी कि ये लोग कुछ गलत करते थे।
और इन्हीं की वजह से कतर को नॉमिनेट किया गया कि वो FIFA वर्ल्ड कप को आयोजित कराएगा। साथ साथ FIFA के दो हज़ार दस के वो प्रेसिडेंट जिन्होंने नॉमिनेट किया था कतर को दो हज़ार बाईस में इस वर्ल्ड कप को आयोजित करने के लिए, उन्होंने अभी ही बयान दिया कि एक बहुत बड़ी गलती हो गई कि कतर को FIFA वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस को आयोजित करने को हम लोगों ने दिया। तो आखिरकार उन्हीं ने डिसीजन लिया और वही क्यों पलट रहे हैं इस डिसीजन से, उसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। क्योंकि कतर ने FIFA वर्ल्ड कप को आयोजित करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें की जो कि दुनिया भर में एक नॉर्मल चीज़ है और कतर में वो सारी ही इलीगल है। जैसे कि L G B Q T समाज, वो कतर में टोटली बैन है और वो जो रेनबो वाले फ्लैग होते हैं जो कि इन कम्युनिटी के लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं वो भी कतर में बैन है, लेकिन पूरी दुनिया में वो एक नॉर्मल लोग हैं, जिसको लेकर बहुत सारे सवाल खड़े हुए कतर के ऊपर। साथ ही साथ अल्कोहल को लेकर भी कतर के ऊपर बहुत सारे सवाल उठे। कतर ने इस वर्ल्ड कप में अल्कोहल स्टेडियम में अलाउ ही नहीं किया, तो इस पर भी बहुत सारे सवाल उठते रहे क्योंकि जो लोग अल्कोहल के साथ मैच को एंजॉय करते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम थी। साथ ही साथ तीसरी प्रॉब्लम तो migrant workers की थी, जिनकी हमने जिक्र किया था कि कैसे उन migrant workers का एक्सप्लॉयटेशन कतर ने किया और उसकी अभी पूरी रिपोर्ट्स आनी बाकी भी है। कतर ने खुद बताया कि उसने दो हज़ार billion dollars football world cup को आयोजित करने के लिए खर्च किए, लेकिन इसमें से बहुत सारे ऐसे कंस्ट्रक्शन हैं जो कि कतर के अपने निजी कंस्ट्रक्शन है, जैसे कि एक मेट्रो लाइन जो कि स्टेडियम्स तक पहुंचाती है, साथ ही साथ कई सारी एकोमोडेशन के लिए पूरे शहर और बिल्डिंग्स को बनाया गया, बहुत सारे एयरपोर्ट्स उनको एक्सपैंड किया गया, लेकिन फिर भी कतर को बिलियंस ऑफ डॉलर तो खर्च करने ही पड़े क्योंकि कतर ने करीबन सात स्टेडियम बनाए जो कि ये football वर्ल्ड कप आयोजित कर रहे थे। और इन्हीं सब कंस्ट्रक्शन और इन्हीं सब चीज़ों में बहुत सारा एक्सप्लॉयटेशन हुआ migrant workers का, नेपालियों का, साथ साथ दुनिया भर के आने वाले वर्कर्स का, यानी कि जिन्होंने इस वर्ल्ड कप को बनाया उन्हीं के साथ अत्याचार हुआ और उन्हीं को पूछा नहीं जा रहा है इस वर्ल्ड कप के बाद। लेकिन आपके मन में ये भी सवाल उठता होगा कि इतना सारा अगर एक देश का पैसा लगता है तो क्यों वो FIFA जैसे वर्ल्ड कप को अपने देश में आयोजित करता है। दोस्तों ऐसे बड़े इवेंट्स को आयोजित करने से एक देश काफ़ी ज़्यादा मजबूत पोर्ट्रे होता है पूरे वर्ल्ड में, साथ साथ कई सारा फॉरेन इन्वेस्टमेंट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं कि ऐसे बड़े इवेंट से बहुत सारे टूरिस्ट कतर में आते हैं, क्योंकि हमने देखा कतर में वन पॉइंट थ्री मिलियन से भी ज़्यादा लोग कतर में आए हैं, जिससे उस कंट्री में जी डी पी बहुत ज़्यादा बूस्ट करती है। और कतर में FIFA वर्ल्ड कप को लेकर जो migrant workers के साथ हुआ वो कतई सही नहीं है। तो आशा करते हैं आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन नॉलेजेबल लगी हो और इससे आप लोग एक रिजल्ट पे पहुंचे हो कि हाँ ये चीज़ें गलत हो रही हैं। धन्यवाद।